Hello friends, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। तो जैसे कि आप सभी को मैंने बता दिया था कि LNMU ने Part 2 Examination Form भरने का डेट जारी कर दिया गया है, लेकिन इसका लिंक एक्टिवेट नहीं किया गया था। तो अभी इसका लिंक भी जारी कर दिया गया है और आज की वीडियो में आपको बताऊँ किस तरह से आपने अपना एग्जामिनेशन फॉर्म को भरना है। और उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप भी अपना एग्ज़ाम का तैयारी अच्छे से करना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने vvi playlist बना दी है Part 2 का, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको और एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पे देख सकते हो और उसका vvi question अच्छे से तैयार कर लेना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे लिंक पे आएंगे तो यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर और अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे भर देना है। तो मैं आपको बता देता हूँ इस तरह से, इधर आप देख सकते हैं ये रहा आपका रोल नंबर और ये रहा मोबाइल नंबर। तो हम यहाँ पे किसी भी स्टूडेंट का रोल नंबर एंटर कर देते हैं। तो इस तरह से आपको अपना रोल नंबर एंटर कर देना है और ये यूनिवर्सिटी रोल नंबर होगा आपका, कॉलेज रोल नंबर नहीं लिख देना है। उसके बाद जो भी आप इसमें मोबाइल नंबर देना चाहते हैं आप देख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है जो आपने पहले मोबाइल नंबर दिया वही देना है, आप अभी करंट वाला मोबाइल नंबर दे सकते हैं। उसके बाद आपने लॉगिन पे क्लिक कर देना है। तो उसके बाद आप सभी के मोबाइल पे ओटीपी आ जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ओटीपी आ गया है डबल वन टू फोर। उसके बाद यहाँ पे आपने एंटर कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देना है। ये आप देख रहे होंगे लॉगिन। तो जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का आपका डिटेल्स आ जाएगा, examination form UG Part 2। तो सबसे पहले आपको अपना नाम सब चेक कर लेना, फादर नेम यहाँ पे आपको एंटर करना है इस तरह से। तो मैं यहाँ पे इस तरह से आपको एंटर कर लेना है। उसके बाद आपको अपना मदर नेम लिखना है, उसके बाद आधार नंबर लिखना है, उसके बाद Gender मेल फीमेल, उसके बाद कैटेगरी क्या आता है आपका, तो आप यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद आपको अपना कैटेगरी यहाँ पे कर देना है, urban, E W S, B C, E B C, S C, S T, इसके अनुसार ही आपका पेमेंट लिया जाएगा। और यहाँ पे आपको date of birth according to 10th marksheet पे जो होगा आपका उसी अकॉर्डिंग भरना है। और जो आपने Part 1 का रिजल्ट में जो आपने भरा था वही भरना है, सेम मैच होना चाहिए। उसके बाद मोबाइल नंबर आप देख सकते हैं कोई भी। उसके बाद ईमेल आईडी कंपलसरी नहीं है, ये आप देख सकते हैं ये जो निशान है कंपलसरी का, इसको भरना अनिवार्य है। उसके बाद यहाँ पे परमानेंट एड्रेस, उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रोग्राम डिटेल आपका दिया हुआ, college code and name, CM college है इनका, और university roll number, registration number आपको फिलअप करना है। और ये आपका Part 1 एडमिट कार्ड पे लिखा होगा। और अभी Part 2 का जब एडमिट कार्ड जारी कर देगा तब मैं आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर दूंगा, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। क्लास रोल नंबर ये अनिवार्य नहीं है, क्लास रोल नंबर का मतलब होता है कॉलेज रोल नंबर। उसके बाद स्टूडेंट टाइप, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आप रेगुलर हैं तो आप रेगुलर पे क्लिक करेंगे, अगर आप एक्स रेगुलर है यानी कि आपका सेशन कोई और है, 20 से 23 नहीं है, तो आप यहाँ पे एक्स रेगुलर पे क्लिक करेंगे। अगर आपका सेशन 20 से 23 है तो रेगुलर।
उसके बाद यहाँ पे आगे है स्ट्रीम आपका कॉमर्स ऑटोमेटिकली फिल है, रजिस्ट्रेशन ईयर 2020। उसके बाद यहाँ पे आपका जो भी सब्जेक्ट है वो डिटेल यहाँ पे शो करेगा, तो आप अपना सब्जेक्ट देख लीजिए अच्छे से। उसके बाद आपको क्या करना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं last admit card photo and signature. जो भी आपने लास्ट एडमिट कार्ड यानी कि जो आपका Part 1 का एडमिट कार्ड था उस पर आपका जो फ़ोटो और सिग्नेचर था वही वाला यहाँ पे देना है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है last admit card photo and signature. तो जो भी इससे पिछले का एडमिट कार्ड था उसका यहाँ पे फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करना है। और यहाँ पे जो अब, अब लिखा हुआ है upload last admit card of last examination you appeared, तो यहाँ पे Part 1 का एडमिट कार्ड का फ़ोटो यहाँ पे डालना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ने में गलती हो गया, तो आपको यहाँ पे लास्ट एडमिट कार्ड का यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करना है और आप फ़ोटो और सिग्नेचर कोई भी नया यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, यानी कि अभी वाला फ़ोटो सिग्नेचर आप दे देंगे और लास्ट एडमिट कार्ड यानी कि आपको Part 1 का एडमिट कार्ड यहाँ पे अपलोड करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आप क्लिक करेंगे अपलोड एडमिट कार्ड और यहाँ पे साइज़ दिया गया है, तो जो आपका एडमिट कार्ड का साइज़ है वो मैक्सिमम 200 के बी से नीचे होना चाहिए और मैक्सिमम 50 के बी से नीचे होना चाहिए और मैक्सिमम 20 के बी से नीचे होना चाहिए सिग्नेचर का। उसके बाद आपको यहाँ पे अपलोड कर देना फ़ोटो एंड सिग्नेचर को। उसके बाद आपको यहाँ पे सेवन डिटेल पे क्लिक करना है और जो भी यहाँ पे आप कास्ट एंटर करेंगे उसके हिसाब से आपका पेमेंट यहाँ पे मांगेगा। तो हमने यहाँ पे यही डिटेल सब आपको बताने के लिए किसी स्टूडेंट का रोल नंबर मांगा था। तो यहाँ पे हम जैसे ही अभी पेमेंट नहीं करेंगे तब हमको मालूम पता चलेगा कितना यहाँ पे पेमेंट ले रहा है। तो आप जब पेमेंट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो बाकी यही सब था आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे सही में आ गया होगा कि किस तरह से एग्जामिनेशन फॉर्म भरना। अगर आपको किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम होता तो आप हमसे टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं, वहाँ पे आप हमको मैसेज कर सकते हैं। तो यही सब था आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे सही में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching this video.